अकसर लोगों का ये सवाल रहता है कि लड्डू कोपाल की पूजा की बिधी क्या होती है और लड्डू कोपाल की पूजा किस प्रकार की जाती है तो आए जानते हैं कि जन्माश्टमी के अफसर पर लड्डू कोपाल की पूजा कैसे की जाती है इंदूधर में हर साल भाद्र पर्द माह किष्णि पक्ष की अश्टमी तिधी को भगवान क्रिश्ने का जन्मीसम मनाया जाता है इसे श्री किष्ण जन्माश्टमी भी कहा जाता है धार्मिक मानेता है कि भगवान कृष्ण के लड़कोपाल सोरोग के बिदी बिदान और सही तरीके से पूजा कहने से भगवान प्रशन्न होकर अपने भक्तों के सभी मनोकाम नाय पूरी करते हैं जोतिसमे भगवान श्री किष्ण बिष्ण जी के आठवे अपतार माने गए हैं आईए जानते हैं जन्माष्टमी का शुम महुर्थ पूजा बिदी और मंत्र सबसे पहले जानते हैं कि जन्माष्टमी कभ है पंचांग के नुज़ा इस साल भादरपद माग के कृष्ण बख्ष के अश्टिमी तिती की शुरुआथ 26 अगस्ते 2024 को सुवह 3 बच के 49 मिनट पर होगी और अगले दिन 27 अगस्ते 2024 को सुवह 2 बच के 19 मिनट पर समाप्त होगी श्रिकिश्टमी जन्माष्टमी जो पूज़ा मूरत है वह है 26 अगस्ते 2024 को दोफैर 12 बच के 27 मिनट से लेकर देदराद 12 बच के 44 मिनट तक अब जानते हैं कि जन्माष्टमी की पूज़ा विदी क्या है सबसे पहले बाल गोपाल को दूद दही, घी और गंगाजल से इसनान करवाएं इसके बाद साफ कपड़े से पहुचने के बाद लड़ गोपाल को नए बस्तर पहना है इसनान के बाद बाल गोपाल का बाल रूप में श्रंगार करें उनकी पूजा आरंब करें माखन मिश्री का भूग लगाएं घर में जो भी सात्विक भोजन बना हो उसको सबसे पहले बाल गोपाल को अर्पत करें इस दिन लटो गोपाल के लिए प्रशाद बनाते समय लेस्टन प्याज का इस्तिवाल ना करें अब जानते हैं कि जनमाष्टमी के दिन भवाश्री क्रिशन के जनमो सब के अफसर पर किन मंत्रों का चार करना चाहिए बोलिये नंद के लाला की जय झाल झाल